कांदी जी के विचार जो है वो लोगों के सामने रखे जाएं वो बहुत ही बहतरीन सुझाव था प्रदान मिंत्री जी का कांदी जी की विचारों पर फिर से जाने का नियोता उन्हें हमें दिया है परस्नली हमारे देश के प्रदान मंत्री जो है वो मिलके आपको आपका मार्क दर्शन कर रहे हैं सो अच्छा लगता है सब को यह वो लोग है जिनकी वैल्यू बहुत बाद में भी सुझ में आते कि क्या कर रहे हैं लाइस एं जेंटलमें प्लीज गिवर रांड अप्लॉस पर प्राम मिनिस्टर नरेंटर मौदी प्लीज वेलकम अड़री प्राम मिनिस्टर इस प्रिशल प्रोग्रम् आईए गांधी जी के 150 में जन दिवस पर उनके विचारों को अपने अंदर जिन्दा रखें आप सब का स्वागत है आपकी दुनिया से मेरा नाता तो बहुत दूर-दूर का भी नहीं है मा रहा गा यार गांधी 150 के समझ में कुछ करना चाहिए राजु ने जिम्मेवारी ली और उन्होंने सब को जोड़ा और आप सबने समय दिया जब देश और दुनिया के लोग इसके माध्यम से गांधी को जब अनुभाव करेंगे तब यह आपका कॉंट्विशन बहुत बड़ा होगा जी जिसका साथ आपको अंदाज नहीं होगा और गांधी बहुत सरल है कहीं पर भी ले जाना है तो गांधी बहुत सरल है गांधी के माध्यम से आपको जास्ते हैं उन्होंने देशवर के गणमान या इसक्षेतर के लोग हैं जिन्होंने साधना की हैं हमारे छिनुलाल जी जैसे बड़े अपने प्रेक्षेतर के माहिट लोग हैं उन सब को इखटा किया कि मैं आपसे सुनना चाहता हूं कुछ आपके अनुभ हो आपको क्या लग रहा है कुछ आपके मन के कुछ सुजाव हो वह मैं सुनना चाहता हूं कांदी जी की विचार यकीनन इतने महान हैं, इतने गहरे हैं और उनमें इतनी समवेधन शीलता है कि यकीनन उनके विचारों को लोगों के सामने रखना, दुनिया के सामने रखना, आज के नौजमानों के सामने रखना, ये बहुत ही जरूरी काम है, बहुत ही एहम काम है और आपने इसमें पहली, उसका मैं बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ, हर creative इंसान जो है, वो अपने काम के जरीए, इस बहुती important nation building exercise में योगदान दे सकता है, थैंकियो सर, आपने हमको यहाँ पर बोलाया उसके लिए, इस फिल्म के वज़ा से, आपके वज़ा से, हम लोगों में थोड़ा सा, गांधी जी के वज़ा से, थोड़ी दोस्ती हो गई, मैं और आमिर गले भी लगे, तो प्यार बढ़ रहा है हमारा, I truly believe that Gandhiji needs to be reloaded, Gandhiji 2.0 is what we need. जब एक साल पहले, आप से एक देट साल पहले मिलेते, तो हमें लगता था कि हम सरफ entertainment के लिए है, यह responsibility की nation building भी हमारे through हो सकता है, यह आपने दिया, तो उसके लिए बहुत-बहुत शुक्रिया. जब यह फिल्म हमने सोची, तो मैंने जिस्ट को फोन किया, इम्मीजेटली सबने सपोर्ट किया और कहा कि यह बहुत अच्छा इडिया है, चेंज विदिन, सारे के सारे लोग एक यह दिन आ गए, और हमने बड़े जल्दी से फिल्म बनाई और इतना खुबसूरत सपोर्ट मिला, और मुझे लगता है कि अब हम लोग इस किसम की आने सब्सक्राइब और इसका असर दिखेगा आपको एक साल, देर साल भाने में विद्सक्षान्त तुन कर दिया, कमार रगपतिराखव राजयराभ लूटा मुझे ह। कि अप्राइब एक नागरी के वास्ते हैं, I should be very conscious whether I am doing things properly or not, unless the population, the people coordinate and cooperate, nothing will happen. गांदी जी के जो विचार है, वो जितने उस वक्त relevant थे उस उतने ही आज भी relevant है और उतने ही आगे चलके भी relevant रहेंगे. Sir, all the girls came back from the 70s. Sir, हमकूँ विशल से लेना है? हाँ. याइपाने दिया, और ना सब्सक्राइब और बारे बंच्वे को पहले पूपी ही जेखाते को अपी के लिए है भाई. हुआ है आप महिने में मुझे तो पूने, मैं आपको दुनिया भर की बात बाता हूँ, अच्छी बिबारी चली जाए है। आज जो इंस्पायर उन्होंने किया है, हमें भी लगता है कि हमें भी हमारे साइट से कुछ ना कुछ हमारे देश के लिए करना चाहिए, जितना बन पड़ता है। प्रदानमंदरी जी को सुना तो कभी भी ऐसा नहीं लगा कि जनरेशन गाप है हमारे बीच इतना जादा फरक है एज का, वो समाई के साथ चलते हैं। यह विश्वास पैदा करने वाले, यह दृष्टी दिखाने वाले, यह राह बताने वाले, मेरे खाल से पहली बार हमने इस देश में ऐसा नित्रित्व देखा है। आप मुझे जंजीरों में जगर सकते हैं, याद ना दे सकते हैं, इस शरीर को टस्ट कर सकते हैं। लेकिन आप कभी मेरे विचारों को कैप नहीं कर्शबने हैं। I object to violence because when it appears to do good, the good is only temporary. The evil it does is permanent. The weak can never forgive. Forgiveness is the attribute of the strong. The best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. With a strong belief in your purpose, even an insignificant being can change the course of history. I am ready to die, but there is no purpose for which I am ready to kill. You are a product of your thoughts. What you think is what you become. Happiness is when what you think, what you say and what you do are in harmony. You must not lose faith in humanity. Humanity is like an ocean. If few drops in the ocean are dirty, the ocean does not become dirty. It's the 150th birth anniversary of the Mahatma. Let's keep his thoughts alive. In the area of life. Thanks for calling. To be continued... To be continued... ...to be continued... To be continued... झाल झाल